Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे NDTV की, क्योंकि इनके जो को फाउंडर्स हैं Prannoy Roy और Radhika Roy, इन्होंने NDTV की जो प्रमोटर कंपनी है वहां पे डायरेक्टर की पोस्ट से रिजाइन कर दिया है। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या करंट प्राइस पे आपको NDTV का शेयर लेना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि भाई ये NDTV करती क्या है, तो NDTV I am sure आप सब इनके बारे में जानते होंगे। ये एक इंडियन न्यूज मीडिया कंपनी है, इसकी फुल फॉर्म है New Delhi Television Ltd और ये broadcast और digital news publication पे फोकस करते हैं। इसको उन्नीस सौ चौरासी में जो economist Prannoy Roy हैं, ये इनकी फोटो है, और journalist जो Radhika Roy हैं, इनकी वाइफ है, इन दोनों ने इसको फाउंड किया था। और आज की डेट में इनके पास NDTV India, NDTV 24x7 इनको ऑपरेट करते हैं। इन्होंने एक business channel NDTV Profit के नाम से भी लॉन्च किया था, जिसको कि बाद में एक entertainment channel NDTV Prime बना दिया गया था। और अगर NDTV की शेयर होल्डिंग देखेंगे तो 61.45% इसका हिस्सा प्रमोटर कंपनी के पास है, जिसमें कि RRPR यानी कि इन्होंने अपने नाम से रखा था Radhika Roy और Prannoy Roy के RRPR, और होल्डिंग प्राइवेट लिमिटेड में 29.18% हिस्सा इनके पास है NDTV का, और Radhika Roy के पास इंडिविजुअली 16.32% और Prannoy Roy के पास 15.94% है। तो ये सब मिलकर के 61.45% हिस्सा ओन करते थे सितंबर 2022 तक। और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो Prannoy Roy और Radhika Roy ने कल यानी कि 29 नवंबर को जो RRPR holding private limited है, जो कि NDTV की प्रमोटर कंपनी है और उसमें 29.18% हिस्सा ये ओन करते थे, यहां से रिजाइन कर दिया है और इसकी सूचना NDTV ने स्टॉक एक्सचेंज को दी है। हालांकि जो इनका 32.26% का हिस्सा इंडिविजुअली दोनों ओन करते हैं, वो अभी भी ये ओन करते रहेंगे। इन्होंने NDTV के बोर्ड से रिजाइन नहीं किया है, सिर्फ इस कंपनी के डायरेक्टर के पद से रिजाइन किया है। और ये जो रेजिग्नेशन है वो तब हुए हैं जबकि RRPRH की कल एक बोर्ड मीटिंग हुई थी और उसके बाद जो नए डायरेक्टर हैं वो भी नियुक्त कर दिए गए हैं। जो नए डायरेक्टर होंगे वो सुदीप्ता भट्टाचार्य, ये व्यक्ति, और इसके अलावा संजय पुगलिया, ये आप शायद आप इनको जानते होंगे, ये पहले CNBC आवाज में थे और अब आज की डेट में ये मीडिया इनिशिएटिव्स में CEO और एडिटर इन चीफ है अदानी एंटरप्राइजेस में, तो इनको भी डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। इसके अलावा तीसरे जो व्यक्ति हैं सेंथिल सिन्हा चंगलवरियान, इनको भी RRPR का नया डायरेक्टर नियुक्त किया गया है और इसकी सूचना NDTV ने स्टॉक एक्सचेंज को इस इंफॉर्मेशन के द्वारा दी है।
और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट चेन ऑफ इवेंट्स की, तो NDTV ने स्टॉक एक्सचेंज को बताया है कि इनकी प्रमोटर कंपनी RRPRH के जो भी शेयर्स थे वो Adani Group को ट्रांसफर कर दिए गए हैं। तो इस तरह से जो Adani Group है अब उसके पास 29.18% की हिस्सेदारी हो गई है NDTV में। इसके अलावा आपको पता होगा कि वो 22 नवंबर से दिसंबर 5 के बीच में NDTV एक ओपन ओपन ऑफर रन कर रहा है ताकि वो एडिशनल 26% जो NDTV में है उसको एक्वायर कर सके। जब भी कोई कंपनी दूसरी कंपनी में 25 परसेंट से ज्यादा हिस्सा एक्वायर करती है, जैसे कि इस केस में 29.18 परसेंट हिस्सा एक्वायर किया गया है, तो उस केस में उनको एक ओपन ऑफर लेकर के आना होता है ताकि जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं वो अगर नई मैनेजमेंट नए एक्वायरर से खुश नहीं है तो एग्जिट ले सके। हालाँकि यहाँ पे हैरानी की बात है कि जो ओपन ऑफर है वो सिर्फ दो सौ चौरानवे रुपए पे लेकर के आया है, यानी कि कोई भी जो NDTV का शेयर होल्डर है वो अगर एग्जिट करना चाहता है तो उसको दो सौ चौरानवे रुपए में जो Adani Group है उनके शेयर खरीदने को रेडी है। और ये जो अदानी NDTV का जो मार्केट प्राइस है वो चार सौ रुपए के आसपास चल रहा था, आज की डेट में तो चार सौ पच्चीस रुपए चल रहा है, यानी कि ह्यूज डिस्काउंट पे ये ओपन ऑफर लेकर के आए हैं। तो उम्मीद नहीं की जा रही थी कि भाई कोई भी शेयर होल्डर इंटरेस्टेड होगा क्योंकि वो अपनी सेकेंडरी मार्केट में भी बेच सकते हैं। लेकिन हैरानी की बात है कि आप इकोनॉमिक टाइम्स का कल का ये आर्टिकल देख सकते हैं, इसमें लिखा है कि जो ओपन ऑफर 26% का है उसमें से वन थर्ड जो है NDTV के शेयर होल्डर ने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है। तो अब इसको मिला करके जो Adani Group की जो VCPL शेयर होल्डिंग कंपनी है जो कि NDTV को ओन करेगी, इनके पास सैंतीस पॉइंट दो नाइन परसेंट की हिस्सेदारी हो चुकी है। 29.18% इन्होंने आरआरपीआर से एक्वायर किया है और लगभग 8% से ज्यादा ये ओपन ऑफर के द्वारा अभी तक ले चुके हैं। अभी भी ओपन ऑफर 5 दिसंबर तक खुला है, तो हो सकता है कि इनकी जो हिस्सेदारी है काफी ज्यादा बढ़ जाए। और अब ये टॉप शेयर होल्डर हो चुके हैं क्योंकि राधिका और Prannoy Roy की जो कंबाइंड शेयर होल्डिंग है वो भी 32.26% है, तो उनसे ज्यादा हिस्सा अब Adani Group की कंपनी के पास हो, हो चुका है। हालाँकि Prannoy Roy और Radhika Roy के पास एक अपॉर्चुनिटी थी कि वो काउंटर ऑफर देते शेयर होल्डर को, लेकिन उसके लिए उनके पास फाइनेंशियल मसल होनी चाहिए थी बहुत बड़ी, क्योंकि अदानी को बीट करना आसान नहीं है। तो इस तरह से उन्होंने रिजाइन करना ही बेहतर समझा है। इससे पहले आपको याद होगा अगस्त में Adani Group ने सभी को सरप्राइज कर दिया था जब इन्होंने VCPL Vishwavardhan commercial private limited को एक्वायर किया था, जो कि RRPRH के वारंट्स होल्ड करती थी। तो अगर आप इस टॉपिक को पूरा समझना चाहते हैं तो मैंने अगस्त में ये वीडियो बनाया था जहां पे डिटेल में एक्सप्लेन किया था कि भाई इन्होंने NDTV को कैसे एक्वायर किया है।
और अब अगर बात की जाए कि भाई क्या हमें करंट प्राइस पे NDTV का शेयर लेना चाहिए, तो NDTV को Adani Group के द्वारा एक्वायर कर लिया गया है और Adani Group के या तो आपको पता ही होगा कि शेयर जलवा दिखाते हैं। हालाँकि हैरानी की बात है कि Adani Group के एक्विजिशन से पहले ही इस शेयर ने जलवा दिखाना शुरू कर दिया है और ये एक साल में 447% की रिटर्न दे चुका है। तीन साल में इनकी जो रिटर्न है वो 1446% की है। इस साल में ये दो सौ सड़सठ परसेंट की रिटर्न दे चुके हैं। हालाँकि पिछले तीन महीनों में इन्होंने नेगेटिव रिटर्न दी थी जब से ये न्यूज सामने आई थी, लेकिन पिछले एक महीने में इनका शेयर वापस भागा है लगभग 36%। तो ऑलरेडी ये काफी भाग चुका है और अगर हम इनके पीयर से इसको कंपेयर करेंगे तो ये एक बहुत ही छोटी कंपनी है, 2740 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। पी पीबी रेशियो इस टाइम पे ज्यादा हो चुकी है क्योंकि शेयर काफी भाग चुका है। इसके मुकाबले में सन टीवी या टीवी 18 ब्रॉडकास्ट ज्यादा ज्यादा अट्रैक्टिव लगती हैं। अदरवाइज ये प्रॉफिटेबल कंपनी है, debt almost debt free company है। तो अगर आपको Adani Group की कंपनीज में विश्वास है तो आप इस पर नजर रख सकते हैं, लेकिन ऑलरेडी शेयर काफी भाग चुका है तो मेरी पर्सनल ओपिनियन में तो आ, इसमें ठीक ठाक गिरावट आए तभी इसके बारे में सोचना चाहिए। हालाँकि अभी गिरावट का सवाल नहीं लगता है क्योंकि कल इसने अपर सर्किट जो है 5% का उसको टच किया है, तो हो सकता है कि काफी दिन इसमें अपर सर्किट ही चलता रहे और भी शेयर भागे, आ, लेकिन आ, मुझे लगता है कि अभी ओवर वैल्यूड है। इसके अलावा अब आप NDTV की रिपोर्टिंग में भी थोड़ा बदलाव देखेंगे। NDTV मोस्टली गवर्नमेंट को अपोज करता था, बीजेपी को अपोज करता हुआ पाया जाता था। हालाँकि अदानी जो हैं वो बीजेपी के काफी क्लोज हैं, तो अब आप देखेंगे शायद NDTV की रिपोर्टिंग में भी आपको बदलाव दिखे। अभी भी आप देख सकते हैं अगर आप NDTV की वेबसाइट में जाएँगे तो इसने ऑलरेडी Adani Group की जो खबरें हैं उनको एक्सक्लूसिवली कवर करना शुरू कर दिया है, क्योंकि अगर आप मनी कंट्रोल या सीएनबीसी पे जाएँगे तो रिलायंस को कवर करते हैं क्योंकि मुकेश अंबानी की हिस्सेदारी उसमें है। ब्लूमबर्ग क्विंट में जाएँगे तो वो Adani Group को कवर करता है क्योंकि उसमें Gautam Adani जी की हिस्सेदारी है। तो अब NDTV में भी आप अदानी रिलेटेड न्यूज काफी देखेंगे। हालाँकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूँगा कि जो भी व्यूज हैं वो मेरे पर्सनल हैं। अगर आप किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपनी फर्दर रिसर्च के बेसिस पे ही कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.